Doppler's effect यहां इस बात पर गौर करिये कि यदि कोई इनसान कहीं खरा हो और उसकी तरफ एक sound source जैसे कहते हैं bullet B-not speed से आ रही हो और F-not उसके साथ associated sound हो और यहां यह cross करता है cross करके आगे निकल गया यह bullet speed वही B-not तो यह जो अभी सुनता होगा जब यह approach कर रहा है bullet इस इनसान को observer के तरफ आ रहा है और जब उसके बगल से निकल कर आगे जा रहा है bullet तब जो frequency यह सुनेगा उसे F-receeds कर देते हैं तो इन दोनों में अंतर क्या होगा तो approach वाला देखते हैं यह O कहने से थोड़ा सा confusion हो जाएगा तो भी bullet मैं कह देता हो या भी source ही कह देता हो क्योंकि source है अभी यही bullet तो एफ एप्रोच का frequency कैसे लिखेंगे आप एफ एप्रोच सोच करके देखिए एप्रोच का frequency आप लिख रहे होंगे यह ज्यादा होना चाहिए एफ नॉट से एफ नॉट से ज्यादा होना चाहिए तो denominator में क्या करें माइनस जी एस एस यह बुलेट की अभी बात कर रहे हैं और जब हम रिसीट्स की बात करते हैं तो दूर जा रहा है source frequency को क्या होना चाहिए कम चेंज कहां करेंगे denominator में तो percentage change जो सुनाई देगा percentage change in frequency यदि कोई कह दे तो हम क्या लिखेंगे एफ एप्रोच माइनस एफ रिसीट्स अपान एफ नॉट इन्टू 100 यदि कोई source आपके बगल से गुजरे sound एफ नॉट की frequency को generate करते हुए जब वो आप ती तरफ आ रही हुदी तब जो frequency है एफ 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 हैं और जब वो एप्रोच वाली frequency उसे कह देते हैं या एफ वन कह देते हैं और जब वो दूर जा रही है object आप से तो आप कहते हो एफ डिसीट्स और यहाँ percentage change यदि देखना है तो इस तरह से calculate कर सकते हैं क्या यह एडिया एक बार और सम्झाओं जाइए सोबाओं कि कि यह पेज में चैंज गरूँ घरी इट्ट्स होगी अच्छा यदी आप देख रहे हैं कि ये स्पीकर यहां पर लगाए गए इस्पीकर वन और यहां पर है इस्पीकर डू और एक आदमी इधर से दोड़ते हुए आ रहा है वी आपजर्बर यह दोनों एक जैसा फ्रिक्वेंसी जनरेट कर रहा है इस्पीकर वन इस्पीकर डू यह एक जो फ्रिक्वेंसी मिला F1 कह देता हूं और डूसरा जो फ्रिक्वेंसी मिला F2 कह देता हूं इस्पीकर डूसरे सोर्स के भी नजदीक जा रहा है यह इस्पीकर वन के नुम्रेटर में चेंज करेंगे प्लस आपने किया और क्या होगा तो वह दूसरे सोर्स के भी नजदीक जा रहा है यह आप जरबर तो बढ़ना चाहिए एक जैसा फ्रिक्वेंसी जेनरेट कर रहा था और यह आदमी दोनों के नजदीक एक ही स्पीड से भाग के जा रहा है तो जो बीट्स यहां क्यों आएगा क्योंकि दोनों के करण जो इसे फ्रिक्वेंसी मिला वो बढ़ा हुआ एक जैसा बढ़ा हुआ उन्हें कोई अंतर है ही नहीं अब आदमी दौरते हुए आगे निकल गया है दोनों स्पीकर के बीच दौर रहा है और जा किदर किदर रहा है लेप से रही अब जो इसके कानों में फ्रिक्वेंसी आएगा एक एक एफवन डैस और एक एफटू डैस आपको क्या लगता है क्या यह दोनों एक जैसे होंगे कौन ज्यादा होगा एफवन डैस देखते हैं पहले वाले स्पीकर से यह दूर जा रहा है तब तो कम होना चाहिए फ्रिक्वेंसी उपर माइनस किया और एफटू डैस के लिए उसके नजदीक जा रहा है दूसरे वाले इस पीकर के तो बरहेगा फ्रिक्वेंसी वी प्लस तो यहां पर बीज आएगा कैसे लिखेंगे एफटू डैस माइनस एफवन डैस आप यदि इन्हें सब्स्ट्रेक्ट करते हैं तो देखिएगा यह हो जागा ट्वाइस भी नॉट एफवाई भी आ जाएगा और यह आदमी दौरते हुए आगे निकल गया दोनों स्पीकर से जब यह आदमी दौरते हुए आगे निकल गया है दोनों स्पीकर से तो इसके कानों में आने वाले दोनों जो अब sound होंगे वो f1 double dash कह देता हूँ और f2 double dash कह देता हूँ f1 double dash तो पहले speaker से दूर जा रहा है कम करो frequency v minus v not upon v into f और f2 double dash उससे भी दूर जा रहा है v minus v not upon v into f तो net क्या हो जाएगा f2 double dash minus f1 double dash ये क्या हो जाने वाला है उसे 0 f beats double dash क्या हो गया 0 f beats dash वाला तो बचेगा और f beats जो पहले था वो 0 था तो यदि आपको लगे कि यह समझ में आया तो बढ़ी अच्छी बात है कि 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 अच्छा आपको वो नहीं पसंद आया कोई बात करो ना f1 double dash minus f2 double dash लिख लो देखो तो कितना आता है अच्छा आपके स्क्रीन पे नहीं आया यह कह रहा है आप अच्छा यह दोनों ही speaker से दूर जा रहा है या नजी का रहा है तो दोनों ही speaker से दूर जा रहा है तो frequency क्या होनी चाहिए ज्यादा या कम जहां से देख लो मैंना इचे लिख दिया V minus V not by V into f V minus V not by V into f ओके अब यहां चेक करिए यदि आप से कहा जाता है एक तावर के छट से एक sound source को एक speaker को एक speaker is dropped और इससे generate हो रहा है f not frequency या f frequency यह drop किया गया है time zero पे time t पे यह एक balloon में बैठे हुए इनसान के बगल से गुजरता है यहां इनसान का जो कान है यह observer अब यह इसके बगल से यदि गुजरे तो उस time पर frequency में apparent change क्या होगा यहां से देखिएगा यह है b value और गौर करिएगा इसका जो speed आप लेंगे gt लेंगे और gt में कोई खास change नहीं हुआ gt plus delta t delta t tends to zero तो आप यह t time पर जो frequency में अंतर महसूस करेंगे वो क्या महसूस करेंगे यह यहां पर मैं जाना चाहता हूँ एक बार यह observer के नजदीक आता दिखेगा f यह approach वाला source जो है नजदीक आ रहा है तो plus gt और observer भी नजदीक जा रहा है भी बैलोंग और multiply किसको कर दूँ f को और जब यह दूर जाता हुआ दिखे f डिसीट्स तो speed का तो वही गणित है और जर्भर उपर जा रहा है और वो जो source है वो नीचे गिर रहा है आप जर्भर के दूर हटने से भी माइनस भी वैलोंग और source के भी दूर जाने से भी denominator में प्लस जीती तो जो एप चेंज दिखेगा डेल्टा एफ वह एफ एप्रोज माइनस एफ रिसीट्स के बरावर होगा हां बताइए सर एफ एप्रोच में speaker नीचे आये और observer उपर जा रहा है तो वेट करो वेट करो हां आपने सही कहा approach के लिए approach में speaker source के नजदी जा रहा है उससे हमें बरहाना चाहिए और नीचे जो है यह माइनस करेंगे तो बढ़ेगा frequency आप सही है वी प्लस वी बैलून और नीचे वी माइनस जीटी थैंक यू यह डिल्टा-T को नेगलेग्ट तरेंगे ऐसी केस्पर एख गया है अब यह यदि आइडिया समझ में आ गया हो तो नेक्स्ट देखिए एक सर्कुलर ट्रेक है इस ट्रेक पे ट्रेन को जाते देखिए लंबी सी ट्रेन और आप से क्या कहा गया ट्रेन से विसिल जेनरेट किया फ्रिक्वेंसी एप सर्कुलर ट्रेक यदि आप देखें सर्कुलर ट्रेक तो यह यहां है गार्ड इसमें बैठा हुआ है गार्ड और गार्ड जो हो यह एप्यरेंट फ्रिक्वेंसी सुनेगा तो यहां पर तो यह जाते देखो ट्रेन को तो आपको बताना है कि गार्ड जो अब्जार्वड करेगा फ्रिक्वेंसी वो फ्रिक्वेंसी क्या होगा गार्ड जो अब्जार्व करेगा वो फ्रिक्वेंसी क्या होगा तो ध्यान से देखिए गार्ड का यदि आप वेलोसीटी दिखाना चाहेंगे तो गार्ड का भी हो जाएगा नैंटी माइनस थीटा यहां है नैंटी और यहां भी होगा नैंटी माइनस थीटा तो अब सोचिए यदि आप एप एपिरेंट लिखने वाले हैं तो दो फ्रिक्वेंसी तो आपने दो देखिए पहले तो सोर्स को देखिए लाइन जॉइनिंग के लोग उसका वेलोसीटी क्या है दूर जा रहा है और है वी ट्रेंट साइन थीटा और दूसरा देखिए ऑफजर भर गार्ड गार्ड सोर्स के नजदीक जाने की कोशिस कर रहा है उससे बढ़ेगा फ्रिक्वेंसी तो उपर प्लस करो वी ट्रेंट साइन थीटा इस लाइन के लोग जो स्पीद आ रहा है वी ट्रेंट कॉस नाइन्टी माइनस थीटा ये किस में बदल जा रहा है वी ट्रेंट साइन थीटा में वो यहां भी बदल रहा है वी ट्रेंट कॉस नाइन्टी माइनस थीटा ये हो जा रहा है वी ट्रेंट साइन थीटा तो अब आप चेक करिए यहां पर तो नुमिरेटर और डिनुमिरेटर दोनों एक जैसे हैं कैंसिल आउट हो गए एफ डैस किसके बराबर आएगा एफ के तो गार्ड जो है वही फ्रिक्वेंसी अभी सुन रहा होगा जो इस ड्राइवर ने जेनरेट किया है है विस्टिल इंजन में आपने तो अपना अपने फ्रिक्वेंसी वाला फर्मूला लिखा और कुछ खास काम नहीं किया है और आपको यह एफ और एफ डैस एक जैसे दिख रहे हैं यह सारे कंसेप्ट की तरह सेट करते चलिए कि कंसेप्ट की तरह मतलब एक्जांपल होगा तो उसमें डाटा होंगे और अभी हमने आपको जो फर्मूले बताए इनके लिखने की हम प्रैक्टिस कर रहे हैं और कोई खास काम नहीं वेट चैंज करूँ दो मिनिट्ट कर दो हो गया सुन यहाँ यहाँ यदि एक वर्टिकल सर्कुलर मोशन में घूमता दिख रहा हो इस्पीकर जो कि फ्रिक्वेंसी एफ जेनरेट करता है प्लोएस्ट पोजीशन पर याद करो फाइव जी आर होरिजेंटल होता था अंडर रूट फाइव जी आर फ्री जी आर हो जाता था और उपर वाले पोजीशन पर देखते थे अंडर रूट जी आर और फिर यहां देखते थे वही अंडर रूट फी जी आर आप इस डाटा को अल्रेडी जानते हैं वर्टिकल सर्कुलर मोशन से यह स्पीकर है और उससे जनरेट हो रही है फ्रिक्वेंसी एफ और इसके सेंटर से काफी दूर जाकर एक ऑपजर्वर है और ऑपजर्वर जो है यह मैक्सिमम कौन सा फ्रिक्वेंसी सुनेगा यहां यह खास करके कह दिया गया है यह जो डिस्टेंस है इस पार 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 लेटर देन आप तो आपको एक पॉइंट सोर्स की तरही से एजियूम करने का मौका मिल रहा है इतना मतलब उस लाइन पर ही मान सकते हैं कानवाले लाइन पर तो मैक्सिमम वाला फ्रिक्वेंसी कौन सा होगा तो नीचे से जो आ रहा होगा कानों में यह मैक्सिमम वाला फ्रिक्वेंसी होगा और उपर observer 1 अब f max f min कैसे लिखते हैं वो आपको पता है सर नहीं पता मैं एक बार लिख के बता देता हूं v upon v minus under root 5 gr into f और minimum कैसे लिखते हैं v upon v minus plus under root gr into f सर कैसे आपने डिसाइड किया अरे एक बार source दूर जा रहा है तो minimum वाला वहां से आएगा और एक बार source नजदीक आ रहा है तो वहां under root 5 gr स्पीड से नजदीक आ रहा है और यहाँ वाला जो generate होगा f तो वो direct f ही पहुंचेगा कानों में क्योंकि वहां velocity का कोई component line joining के लोग नहीं है लेकिन यदि observer ऐसे ही distance पे नीचे कहीं होता तो इसके कानों में maximum वाला कहां से आता और minimum वाला कहां से आता यह under root 3 gr वाला maximum होता और दूसरे जगह से जो under root 3 gr वाला होता वो minimum होता सर कैसे लिखते इसका value minimum के लिए नीचे प्लस अंदर root 3 gr और उधर maximum के लिए भी अपॉन भी माइनस अंदर root 3 gr किसी तरह क्या नीचे और उपर भी लिख सकते हैं वर्टिकल अप और लिफ्ट साइड में भी लिख सकते हैं यह सब्सक्राइब मैं पेज़ चैंज करूं सुर्य एक मिनिट्ट कि अपने रूट 3 gr क्यों लिए हैं वाइटिकल सर्कुलर मोशन में जब ब्लुएस्ट पोजिशन पर इस्पीड अंदर कि अंडरूट 3 gr तो नजदीक आने वाला वेलोसीटी और दूर जाने वाला वेलोसीटी यहां देखिए तो सर्कुलर मोशन में कौन सा है जो नजदीक आने वाला डिरेक्शन में है क्या यह वाला नजदीक आ रहा है इसके अरे वो नजदीक में है लेकिन जा किदर रहा है ना पे डिगरी पे वेलोसीटी का वो तो ना तो नजदीक आने का कोई टेंडेंसी है ना ही दूर जाने का कोई टेंडेंसी है तो हम यह डिस्टेंस नहीं देख रहे हैं हम देख रह का velocity दिख रहा है एक बार होरीजेंटल वाले सिच्वेशन में आप्स जा रहा है नीचे बाले ब्लू वाले ऊप जर्भर से दूर और दूसरे अंदरूर्ट 3GR वाले situation में किदा जा रहा है वो object पास तो जिस समय वो नजदीक आ रहा है वो velocity distance नहीं velocity important के अग्यान देना फर्मूले में distance लिखतो हो या velocity वेलोसिटी तो अंदरूर्ट 5GR वाला velocity थोड़े नाएगा कोई किसी फर्मूले में वो तो 90 डिग्री पे है कि speaker और observer के कान को लगी मिलाते हैं तो उसके respect में तो उसका तो कोई component नहीं आएगा तो वो f generate होगा तो f ही सुनाएगा इस observer को यह सर्ण वह एफ हो यहाँ आएगा तो यहाँ एफ ही आएगा तो यहाँ वहाँ velocity का component नहीं होगा वो उपर वाला भी f generate होगा तो f ही आएगा जो कि वहाँ velocity का approach वाला या suppression वाला कोई component नहीं है एक कि अधा ये शोच के बताओ तो निफ्ट साइड में यदि ऑप्जर भर है तो उसका क्या होगा जहां से मैक्सिमम आएगा और कौन सा रोला इस पीड लों के जहां से minimum आएगा कि सोच यह के बता। कि अंदर जियार τι आड़िया अट्रउडी लिया अंदर उनध फाइव जी आड़िया कि ए संस्ट देन डान एक्सिमूम जी आपाद ए जी लिखिया ओर जिल्वे के लिए उनधर रूट फाइब दिया यह एफ मीनिमम और यह एफ मैक्सिमम वाला आएगा क्योंकि वो जो वर्टिकल सर्कुलर मोसन में है उपर वाला वहां एप्रोच का है टेंडेंश यहां से देखिए एक आइडिया आता है चूहावब एल्धड एल्धिया तैन पूं यहावब लिया एप यहावब लेखिए वब स्वावेरंग एलध लेंदमलियग आहि यहावब यहावय निर्ध लावाब कि एल्ध स्वाविए इवेंट्स अब यह एप्यरेंट वेवलेंट के लिए यदि मैं कहता हूँ फॉर एक्च्वल वैल्यूज हम बड़े अच्छी तरह जानते हैं भी पस्टू एफ लेमडा और एप्यरेंट वैल्यूज वी डैस इक्वल स्टू एफ डैस लेमडा डैस एक यह सीधा सा आइडिया दे रहा हूँ इन्हें आप यूज कर लोगा यहां पर वी क्या है velocity of sound F क्या है frequency generated by source generated by source और लेमडा क्या है actual wavelength यह यदि आप कह देते हैं एक तरफ तो यहां दूसरी तरफ देखिए वी डैस को क्या कहेंगे पहले एफ डैस से मैं सुरू करता हूँ जो आपको अच्छा लगता है एफ डैस यह कहेंगे एपियरेंट अपूरेंट फ्रिक्वेंश तो आपको होगे एपियरेंट इसको गवा तो बहतर है इस मैं यह क्या कह रहा है मैं से कि अप्जार्वड फ्रिक्वेंशिय का eradbike फ्रिक्वेंशियं अ तो आप बताओ नुलेंडा डेस लेंडे स्को भी हमने क्या कह दिया एपिरेंट व्याइव लेंग और यह भीड ऐस हो गया एपिरिंट वेलुसी टि एपिरेंट वेलोसी टि का सेंस क्या लोगें एपियरनेंट वेलोसीटी आफ साउंड तो इसका मतलब लेंगे वेलोसीटी आफ साउंड वी डैस के लिए क्या लिख रहे हैं मैं फिर से लिखता हूँ वी डैस के लिए हम लिखने वाले हैं वेलोसीटी आफ साउंड विथ रेस्पेक्ट तू दा ओब्जर्भर यह जो यह जो आप कहते हैं न एपियरेंट वेलोसीटी एपियरेंट वेलोसीटी का वही सेंस लेंगे एपियरेंट वेलोसीटी एपियरेंट वेलोसीटी आफ साउंड का क्या सेंस लेंगे वेलोसीटी आफ साउंड विथ रेस्पेक्ट तू दा ओब्जर्भर सर यह कंफ्यूज कर रहे हैं आप यह कॉपी पर लिख लिया आपने एक बार मैं आपसे कहता हूँ कि एक ट्यूनिंग फॉर्क फ्रिक्वेंसी छेसो साथ हर्च और यह इस तरफ आ रहा है एए दस मीटर पर सेकेंड के स्पीड से यहां पर है एक आप्जर्वर्भर आपसे निकालने को कहा हमने एफ डेस और फिर बताने को कहा लेम्डा डेस मतलब एपेरेंट वेवलेंट यहां वेलोसिटी आफ साउंड वेलोसिटी आफ साउंड वेलोसिटी आफ साउंड वी एस मत समझ लेना इसे वी साउंड का जो वेलोसिटी है यह दिया गया है तीन सो 40 meter per second आपको पहले f dash बताना है और फिर lambda dash बताना है तो solve करते बाद f dash का तो formula याद आएगा आपको चल कर रहा है source तो ये 340 340 minus 10 into 607 340, 330 into 607 680 hertz V dash क्या होगा velocity of sound with respect to observer observer तो चल ही नहीं रहा यदि observer चल ही नहीं रहा तो जैसा है वही लिख दो velocity of sound 340 वो sound उसकी तरफ आ रहा है और observer तो चली नहीं रहा है तो यह हो गया apparent velocity और लेंडा डेस हम धूंड रहे हैं फार्मूला क्या लिखेंगे वी डैस इकवर्स टू एफ डैस लेंडा डैस लेंडा डैस लेंडा डैस तो यह लेंडा डैस का वैल्यू कितना आ गया 340 वाई 600 वाई 2 मीटर यदि एक्च्वल वेवलेंथ हमें निकालना होता लेंडा एक्वल्स टू वी बाई एफ 340 वाई 660 वो आता 17 वाई 33 मीटर लेकिन अभी कितना आया है 1 वाई 2 मीटर यह लेंडा डैस है अप्यरेंट वेलोसिती कैल्क्लेट कर लो अप्यरेंट फ्रिक्वेंसी दॉपलर सिफेक्ट से कैल्क्लेट कर लो और फिर फर्मूला वही एप्लाई कर दो वी डैसिपल स्वेफ्ट स्लेंडा डैस जिन लोगों के समझ में आया है हैं राइस कर यह प्लीज चेक करिए वही ट्यूनिंग फॉर्प वही ट्यूनिंग फॉर्प छेसो साथ दस फ्रिक्वेंसी है छेसो साथ हर्च और यह टैन मीटर पर सेकेंड से इस तरफ जाते हुए आपने देखा ओप जर्भर इधर आ रहा है फाइव मीटर पर सेकेंड से आपको एफ डैस बताना है फिर लेंडा डैस बताना है तो सबसे पहले आप एफ डैस के लिए फर्मूला देखिए सोर्स के नजदीक आने से बढ़ना चाहिए माइनस टेन और वह वेलोसिटी ऑफ सांड भी पिछला वाला ही अवलेबल है सांड का जो दिया गया है वो दिया गया है 340 मीटर पर सेकेंड आप सोर्स वाला माइनस करने वाले हो जिससे की बढ़े फ्रिक्वेंसी और ऑप्जर्वर का चेंज उपर करते हैं वह भी नज़ी का रहा है उससे बरहने के लिए उपर प्लस करना पड़ेगा 340 प्लस पांच और नीचे 340 माइनस दस इन्तू 670 तो उपर कितना आ गया 345 बच्टे 330 छेसो साथ तो ये एफडेस आ गया 690 हर्ट्स चेक कर लिजे कैलक्लेशन अब वीडेस एपियरेंट वेलोसीटी आफ साउंड यहां से देखिए साउंड आपती तरफ आ रहा है और आप नजदीक जा रहे हैं उस साउंड के उसी तरफ साउंड की तरफ अपियरेंट वेलोसीटी हो गया 345 और जब आप लिखेंगे वीडेस इक्वास टू एफडेस लेमडा डेस तो चेक कर ये क्या होगा वीडेस हो जाएगा 345 345 और दूसरा एफडेस कितना देख रहे हैं वही तो धूड रहे लेमडा डेस अच्छा नहीं एफडेस तो कैल्किलेट कर चुके 690 और लेमडा डेस तो लेमडा डेस होगे अब फिर से 1 बाई 2 अरे अब जरगर के चलने का असर नहीं दिख रहा कुछी असर दिखे ना दिखे रास्ता तो आप यही फालो करो यह चैंज करू मैं एक बाड़ी आता है इस पॉइंट के सोचने की इंटेंसीटी ओफ सांड तो मैं तो सीधे कहता हूं कि वो याद रखो आपने जो प्रेवलिंग वेव में यूज किया वन बाइटू रो वी ओमेगा एस्क्वाइर एंप्लिचूड एस्क्वाइर लेकिन लफड़ा क्या है दो एंप्लिचूड हो जाते हैं वन बाइटू रो वी ओमेगा एस्क्वाइर एंप्लिचूड तो यहां एंप्लिचूड कौन सा लेना है आपको डिस्प्लेस्मेंट और यहिए डिस्क्रशमेंट एंप्लिचूड को देखना है तो रो भी ओमेगा एस्क्वाइर एस्कवाइर स्क्वाइर खै आपको य्दि एस्नोट आप पीनोट से रिलेसिंट चाहिए हुग पीनोट होता है VKS-NOT यदि आप पीनोट वाले format में जाना चाहे और velocity of sound लिखते हैं अंदरूट B by density row जिन सबका आप यूज कर सकते हैं यदि एक format से दूसरे format में जाना चाहें यदि कभी आप बात करते हैं सर पिछला वाला पीज दिखा दो हो गया सर आप यदि किसी सॉलीड रॉड की बात करते हैं और इसको हिट करते हैं तो इसमें जो साउंड जाएगा इसका जब वेलोसीटी आफ साउंड आप लिखेंगे तो वह क्या लिखते हैं अंडर रोड एलास्टिसीटी वाइ डेंसीटी और ऐसे केसेज में इलास्टिसीटी में कई बार यंग मडुलस दिया गया रहता है तो आप यंग मडुलस डिशेट यूज कर लेते हैं वाई वाई रो यदि मेतलिक सॉलीड रॉड में देखते हैं कभी साउंड जाते पतले उनिफॉर्म रॉड में तो उसके लिए वाई बाई रो डैरेक्ट क्लिक देते हैं और यदि रॉड अजीव सेपका होगा तो उसमें वाई और बी का कंबीनेशन आ जाता है जो अपने सेलेबस के स्कूप से बाहर है तो जार सेलेबस के सेलेबस के सेलेबस के मैं तो आ जाता है